Hello everyone, today we will discuss the next chapter, oh chapter economics chapter development. तो आज हम डिस्कस करेंगे what is the meaning of national development. National development होता क्या है, इसको हम आज समझने की कोशिश करेंगे। इससे पहले हमने देखा था कि डेवलपमेंट अलग-अलग के सेंस में अलग-अलग होता है, ठीक है। लड़की के, एक लड़की के लिए क्या होता है, फ्रीडम होती है कि भैया उसे अपने भैया की तरह अलग-अलग स्कूल में जाने, मतलब कि स्कूल में जाने का मौका मिले, फिर उसको घूमने का, फिरने का, कहीं भी आने और जाने की आज़ादी मिले। जो वर्क उसके भैया करते हैं, भाई करता है, वही वर्क वो कर सके आसानी से, ठीक है। अब हम समझते हैं कि ये कंट्री के रिगार्डिंग में किस प्रकार से हेल्पफुल हो सकता है। इसका meaning, most likely you would find that different student in the class have you given the different answers to the above questions, ठीक है। क्या है कि अलग-अलग बच्चों के अलग-अलग क्वेश्चंस के अलग-अलग आंसर्स हो सकते हैं कि उनके कौन-कौन से गोल्स हैं, ठीक है। In fact you might yourself think of many different answers and not to be sure any of these, ठीक है। और तुम इन आंसर्स के बिहाफ पे कोई भी डिसीजन नहीं ले सकते, ठीक है। It is the very important to keep in mind that, ठीक है। और यह आप अपने माइंड में रखें, ठीक है। Different persons could have the different as well as the conflicting notions of a country's development, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट पीपल्स जो होते हैं उनकी थिंकिंग भी डिफरेंट डिफरेंट होती है। सभी की थिंकिंग एक जैसी नहीं होती। किसी को डॉक्टर बनना है, किसी को इंजीनियर बनना है, और किसी का डेवलपमेंट गोल होता है कि भैया हमें तो पास पास होना है। किसी का होता है कि भैया मुझे 75% मार्क्स लाने हैं, किसी का होता है मुझे 90% मार्क्स लाते हैं, किसी का मतलब होता है कि मैं ज़िले में टॉप करना है। तो ठीक है, सभी की एस्पेक्ट्स अलग-अलग होती है। However can all the ideas be considered the equally important, क्या किसी तरह की सभी के आइडिया क्या होते हैं, इक्वली इंपॉर्टेंट होते हैं? और if they are the conflicting how does one of the decide, ठीक है। और इन मतभेदों में हम किस प्रकार से डिसाइड कर सकते हैं, यानी कि हम इन सब के जो अलग-अलग थिंकिंग है उसमें से एक बेटर डिसीजन किस प्रकार से ले सकते हैं। What would be a fair and just path of all, और इन सब में से हम किस प्रकार से रास्ता बना सकते हैं। We also have to think whether there is a better of a doing things, ठीक है। और किस प्रकार से इनमें से बेटर थिंकिंग निकाली जा सकती है। Would the ideas benefit the large number of peoples only small the groups, ठीक है। किस प्रकार से एक आइडिया जो बहुत सारे लोगों को प्रभावित करता है, कर सकता है और उनके ग्रुप्स का जीवन बदल सकता है। National developments means the thinking about these questions, ठीक है। और किसी भी राष्ट्र का जो विकास है इन सब के क्वेश्चंस के आंसर दे सकता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल, Next, the how to compare different country और स्टेट्स। ठीक है, अलग-अलग स्टेट्स को कंपेयर करना है। You might ask if you development can be the different things. The how come the some countries are generally called the developed, ठीक है, and under developed. The because we comes to this the let us the consider the answer. ठीक है, कुछ होते हैं अर्ध विकासशील देश, कहने का मतलब ये है अर्ध विकासशील देश। कुछ होते हैं विकासशील देश, ठीक है, विकासशील देश जैसे हमारा देश है विकासशील, यानी कि क्या है ये developing कंट्री है, India is a developing country और विकसित देश। ठीक है, what is a difference developed country and developing country. देखो, जो कोई देश अपने नेचुरल रिसोर्सेज का पूरी तरह से यूटिलाइज करके और उसको ज़्यादा से ज़्यादा उससे पैसा अर्न करता है, वो होता है डेवलप्ड कंट्री, यानी कि विकसित देश। ठीक है, ठीक है, जो देश अपने नेचुरल रिसोर्सेज का पूरी तरह से यूटिलाइजेशन नहीं कर पाता, ठीक है, जो देश अपने नेचुरल रिसोर्सेज का पूरी तरह से यूटिलाइजेशन नहीं कर पाता वो क्या होता है, developing कंट्री। ठीक है, और जिस देश में नेचुरल रिसोर्सेज होते ही नहीं है तो वो उनका यूज़ क्या करेगा, ठीक है, वो होता है, क्या होता है, अर्धविकसित देश। ठीक है, ठीक है, समझ में आ गया होगा आपका, अंडर डेवलप्ड कंट्री होता है वो। ठीक है, before we come to this let us consider another questions. ठीक है, अब हम दूसरे क्वेश्चंस पर जाते हैं। When we have we compare the different thing, they could the similarity as well the difference, which aspects do we do you compare them. ठीक है, हम इसमें से compare them करेंगे। Let us look at the students class itself, the how do they compare the with different students. ठीक है, आप देख सकते हैं कि एक इस क्लास में किस प्रकार से स्टूडेंट्स होते हैं, कि किस प्रकार से वे एक दूसरे को डिफरेंट करते हैं। भैया किसी की ह-, कोई हाइट के अनुसार करता है कि भैया मेरी पाँच फुट हाइट है, मेरी छः फुट हाइट है, मेरी तीन फुट हाइट है। ठीक है, कोई कर-, कहता है कि भैया मैं हेल्थी हूँ, कोई कहता है मैं मोटा हूँ, मैं पतला हूँ, मैं लंबा हूँ, नो नाटा हूँ, इस प्रकार से वो करता है। कुछ बच्चों को हम टैलेंट के बिहाफ पे करते हैं, ये ज़्यादा प्रतिभाशाली है, इसके अंदर ज़्यादा टैलेंट है। कुछ बच्चे ज़्यादा लर्न, जल्दी लर्न कर लेते हैं, कुछ खेल में माहिर होते हैं, कुछ पढ़ने में होशियार होते हैं और कुछ अदर अदर इंटरेस्ट, कुछ ड्राइंग्स में होशियार होते हैं। तो इस बिहाफ पे हम अलग-अलग स्टूडेंट्स की कैटेगरी बना सकते हैं।
The healthiest students may not be the most studious one, ठीक है। और जो स्वस्थ बच्चे होते हैं ज़रूरी नहीं है कि वे सबके सब पढ़ने में होशियार हों। The most intelligent students may not be the friendliest one. और तुमने देखा होगा कि जो ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाकू बच्चे होते हैं वो उनके दोस्त भी एक या दो होते हैं, वे ज़्यादा से ज़्यादा अपना समय पढ़ने पर लगाते हैं। The creations we may be used depends on the purpose of comparisons. We use the different keys the choose the sports, ठीक है, टीम। यदि आप एक स्पोर्ट टीम्स चुनें या फिर डिबेट करें, ठीक है, और या एक म्यूज़िक टीम बनाएँ, तो क्या होगा, इसे आप पिकनिक पर ले जाएँ और आप इससे अलग एक ही for some purpose we have to choose the creation of the all progress the children in the class the how you will be do it. कहने का मतलब यह है कि अगर आप इन सब का ग्रुप बनाएँ और आप इनसे अगर आप अपने स्कूल की तरक्की के बारे में सोचें या अपने स्कूल डेवलपमेंट के बारे में सोचें तो आपको इनसे अलग-अलग पर्पज से ही काम लेना होगा। ये एक सिंगल पर्पज बना के आपकी हेल्प नहीं कर सकते, ठीक है। Usually we take the one of the more important characteristics of persons and compare them based on these characteristics, ठीक है, क्योंकि सभी सभी लोगों के गोल्स अलग होते हैं, ठीक है भाई, किसी का म्यूजिशियन बनना होता है, किसी का डॉक्टर बनना होता है, किसी का सिंगर बनना होता है, सभी के डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट्स होती है, ठीक है। There can be the difference about the most important characteristics that the should the basis of the comparison, friendliness, ठीक है, spirit, cooperation, creativity and marks the secure. देखो जो पढ़ाकू बच्चे होते हैं उनके फ्रेंड्स कम होते हैं, वो टीम वर्क नहीं कर सकते, ठीक है। तो क्या है, कुछ बच्चे जो हैं पढ़ाकू हैं पर वे गेम्स में होशियार नहीं हैं, तो इस प्रकार से वे टीम बिल्डिंग्स नहीं कर सकते, ठीक है। तो this is the true development too. क्या यह सच्चा डेवलपमेंट है? नहीं। For comparing the country their income is a considered to be one of the most important the attributes, ठीक है। हम किसी भी देश को इनकम के हिसाब से जज नहीं कर सकते, हम वहाँ की क्वालिटी, कि वहाँ की हेल्थ कैसी है लोगों की, वहाँ का स्वास्थ्य कैसा है, वहाँ कितने पढ़े लिखे लोग हैं, ठीक है, और वहाँ पे लोग बाग कितने खुश रहते हैं, और वहाँ पे सरकार उन्हें कैसी बेसिक फैसिलिटी देती है, कैसे लोगों की रक्षा करती है, ये भी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। More development income, this is the based on the understanding that the more incomes means the more all things the humans beings needs, ठीक है। लोगों को पैसे जीने, पैसे की आवश्यकता नहीं होती, उसे फ्रेंडशिप की आवश्यकता भी होती है, उसको सोशल ग्रुप्स की भी आवश्यकता होती है, ठीक है, उसे गेम्स की भी आवश्यकता होती है। और ये, ये, ये थोड़ी ना ज़रूरी है कि भाई सारा का सारा दिन पढ़ते रहो आप, ठीक है। ये भी तो ज़रूरी है कि हम उन्हें क्या करें, उन्हें गेम्स में भी रुचि रखें, ठीक है। Get with greater income, so greater income itself consider the one important goal. देखो पैसा कमाना एक उद्देश्य या गोल हो सकता है, मगर क्या है कि बेटर लाइफ जीने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आपके पास पैसा ही हो, ठीक है।
ठीक है ना, sorry, now what is the income of the country? In the income of the country is the income of the resident of the country. किसी भी देश की इनकम क्या होती है कि सपोज आपके देश में 135 करोड़ हैं और 40 लाख हज़ार करोड़ आपने रुपए कमाए, तो उसकी जितनी भी पॉपुलेशन है 135 करोड़ से भाग देने पे प्रति व्यक्ति जितनी भी आय निकलेगी वो हमारे एक देश की एक व्यक्ति की आय होगी, वो हमारी नेशनल इनकम होगी। फिर इसी के बिहाफ पर क्या करते हैं हम, अपने देश की इनकम के हिसाब से ही हम दूसरे की देश की इनकम से हम क्या करते हैं, कंपैरिजन्स करते हैं। और इसी प्रकार से हम अपने देश की इनकम को एवरेज इनकम लगाते हैं। देखो जैसे कि 40 लाख करोड़ रुपए आए, ठीक है, अब 40 लाख करोड़ रुपए आ गए, फिर हमने से 135 करोड़ रुपए से भाग कर दिया, 135 करोड़ आदमियों से भाग कर दिया और प्रत्येक के हिस्से में जितने भी रुपए आए, मान लो एक के हिस्से में 4000 रुपये आए, तो ये क्या होगी, ये हमारी एक तरह से पर कैपिटल इनकम होगी। ठीक है, ये समझ में आ गया होगा आपकी, और इसको हम आगे और अच्छी तरह से समझा देंगे। ठीक है, और ये वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट के द्वारा बताया गया है। ठीक है, यूएसए की जो है एक साल में एक व्यक्ति की इनकम जो है वो बारह हज़ार छप्पन रुपये पर डॉलर है पर ईयर। ठीक है, और ये 2017 का आंकड़ा है। ठीक है, और इससे क्या आता है, पर मंथ आती है नौ सौ पचपन रुपये पर डॉलर। ठीक है, और ये क्या है, यानी कि हमारे देश की जो इनकम है नौ सौ पचपन रुपये पर, मतलब कि नौ सौ पचपन रुपये पर ईयर के हिसाब से है। और ये क्या है, ये लो लेवल इनकम कंट्री है। ठीक है, India is the category is a low middle income country because they particular incomes, क्योंकि और हमारा देश जो है वो लो मिडिल इनकम कंट्री है, उसकी अट्ठारह सौ बीस रुपये डॉलर है पर एनम, एक साल की जो इनकम है वो अट्ठारह सौ बीस रुपये पर डॉलर वो डॉलर है। ठीक है, ठीक है, और रिच कंट्री की कितनी है, आप अमेरिका की देख सकते हो, अमेरिका की देख सकते हो बारह हज़ार छप्पन रुपये डॉलर। ठीक है, इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि डेवलप कंट्री में और developing कंट्री में कितना फ़र्क है। ठीक है, कम से कम आठ या नौ गुना ज़्यादा है किसकी, यूएसए की। ठीक है, इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि what is a between difference between development country, developed country and developing country. ठीक है, आज आपकी कुछ समझ में आया होगा। ठीक है, और बाकी हम कल पढ़ेंगे। Thank you very much.